Hello friend, welcome back. तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं sea star की reproductive system. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये जो फाइलम इकाइनोडर्म्स के एनिमल होते हैं, मोस्टली हम बात कर रहे हैं यहाँ पे एस्टेरियस के बारे में, जो sea star है हमारा, उसके बारे में हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो ये जो sea star होते हैं, इनकी most of the species unisexual होती है, जिसे हम डायोशियस भी कहते हैं। और यूनिसेक्सुअल डायोशियस का मतलब क्या होता है? बोथ सेक्सेस जो होते हैं, male and female sexes are separated, वो अलग-अलग बॉडी में प्रेजेंट होते हैं। बट इनकी जो फ्यू स्पेसीज होती है वो होती है हर्माफ्रोडाइट। और इसका मतलब होता है कि एक ही ऑर्गेनिज्म में बोथ स्पेसीज प्रेजेंट होती है, male sexes and female sexes, both sexes present होते हैं, जिसे हम हर्माफ्रोडाइट कहते हैं। और इसका एग्जाम्पल है स्पेसीज रुबेनस, जिसमें बोथ सेक्सेस एक ही ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट है, इसलिए वो आती है हर्माफ्रोडाइट में। ये जो एनिमल्स होते हैं वो किसी भी तरह का सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म दि-, नहीं दिखाते, तो हम इनको, इनके सेक्सेस जो है इसके ऊपर हम इनको डिफरेंशिएट नहीं कर सकते, बिकॉज ये किसी भी टाइप का डायमॉर्फिज्म नहीं दिखाते हैं। बट ड्यूरिंग ब्रीडिंग सीजन क्या हो जाता है, इनमें थोड़ा सा कलर डिफरेंशिएशन आ जाता है मेल और फीमेल में, इससे हम इनको डिफरेंशिएट कर सकते हैं। इनके जो reproductive ऑर्गन होते हैं वो प्रिमिटिव टाइप के होते हैं और इनमें किसी भी टाइप का कॉपुलेटरी ऑर्गन प्रेजेंट नहीं होता और एसेसरी ग्लैंड्स भी इनमें प्रेजेंट नहीं होती। जब ए एनिमल मैच्योर हो जाते हैं, स्पर्म एंड ओवा सिक्रीट कर देते हैं और प्रोड्यूस कर देते हैं, और आफ्टर मैच्योरेशन वो क्या कर देते हैं, उनके गैमेट को स्टोर कर देते हैं। और उनके गैमेट के स्टोरेज के लिए उनके बॉडी में रिसेप्टैकल्स एंड रिजर्वायर प्रेजेंट होते हैं। जो रिसेप्टैकल है वो ओवा को स्टोर कर देते हैं और जो रिजर्वायर है वो स्पर्म को स्टोर कर देते हैं। और इनके gonads होते हैं itself act as a reproductive organ. अगर हम बात करें इनके गोनेड के बारे में तो आपको पता ही होगा कि sea star की बॉडी किस टाइप की होती है। इनमें इस टाइप की, इस टाइप की उसकी बॉडी होती है जिसमें फाइव आर्म प्रेजेंट होते हैं। और इनमें जो gonads होते हैं वो five pair of gonad present होते हैं। Every arm having one pair of gonad. यहाँ पे मैंने एक आर्म निकाला है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये दो gonads है जो एक आर्म में प्रेजेंट है। और ये कहाँ पे होते हैं, यहाँ पे अगर हम आर्म को इस तरह कट कर दे और यहाँ पे देखें हम इसे ट्रांसवर्स सेक्शन में, तो ये आर्म का ट्रांसवर्स सेक्शन है, यहाँ पे पाइलोरिक सीकास है प्रेजेंट और यहाँ पे है एम्पुला ऑफ ट्यूपिड, और इन दोनों के बीच में यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं गोनेड, जो pyloric caeca and ampulla of tube के बिल्कुल बीच में होते हैं। और ऐसे फाइव पेयर्स होते हैं जो एवरी आर्म में वन पेयर आता है इनका।
ये मेल गोनाड टेस्टिस होती है और फीमेल गोनाड ओवरीज होती है और वो मॉर्फोलॉजिकल सिमिलैरिटीज दिखाती है और वो जो ऑर्गेनिज्म है उनके बॉडी में भी सिमिलर पोजीशन ऑक्यूपाई कर देती है। ये टेस्टिस जो होती है वो ग्रेइश कलर की होती है और ओवरीज जो होते हैं pinkish to orange in colour में होती है। और ये जो गोनाड होते हैं ये किस तरह दिखते हैं, ये कुछ इलोंगेटेड फिदरी स्ट्रक्चर होता है इनका, जैसे कि ग्रेप्स का बंच हो, कुछ इस तरह। आपने देखा डायग्राम में कुछ इस तरह फिदरी और ग्रेप की बंच की तरह दिखते हैं। और इनकी जो डेवलपमेंट होती है वो होती है पीरियोडिकल, जैसे एनिमल की डेवलपमेंट होती है उसी तरह इनकी गोनेड की भी डेवलपमेंट होती रहती है, जिसे हम पीरियोडिकल डेवलपमेंट कहते हैं। आफ्टर मैचुरेशन क्या हो जाता है, गोनेड जो होते हैं वो आर्म में पूरे उसके आर्म के टिप तक पूरा स्पेस ऑक्यूपाई कर देते हैं। यहाँ पे होता है पेरीवेसरल स्पेस, जो आर्म में स्पेस होता है, और यहाँ से गोनेड अराइज होता है और ये जब मैच्योर हो जाता है तो पूरे आर्म में ये अपना स्ट्रक्चर क्या कर देता है, अप टू टिप तक यहाँ तक क्या हो जाता है, बढ़ जाता है मैच्योर होने के बाद, वो पूरा स्पेस यहाँ पे ऑक्यूपाई कर देता है। एंड मैंने लास्ट टाइम बताया था कि जो gonads होते हैं उनको पेरीवेसरल सॉरी पेरीहिमल system क्या कर देती है, एनक्लोज कर देती है जो जेनाइटल साइनस से। तो मैंने कुछ इस तरह दिखाया था कि ये है gonads, तो ये पेरीहिमल system क्या कर देती है, इसको कुछ इस तरह एनक्लोज कर देती है जिस जेनाइटल पेरीहिमल साइनसेस से। तो ये जब इसे इस तरह एनक्लोज कर देती है आर्म में, तब यहाँ पे जो गोनेड है वो यहाँ पे आके जो प्रॉक्सिमल एंड तक आते हैं और यहाँ पे गोनोडक्ट अराइज हो जाता है और यहाँ पे प्रॉक्सिमल एंड में गोनोडक्ट बन जाता है। और ये जो गोनोडक्ट होता है it opens into the gonopore, जो आर्म के लेटरल में होता है। यहाँ पे आर्म के लेटरल में गोनोपोर होता है जहाँ पे ये ओपन हो जाते हैं गोनोडक्ट और यहाँ से क्या कर देते हैं, मैच्योर स्पर्म और ओवा को सी वाटर में रिलीज कर देते हैं। देन जो gonads होते हैं उनमें जर्मल एपिथेलियम की लाइनिंग होती है जिस-, जिसमें जर्म सेल्स होते हैं और इनमें एक हार्मोन होता है जो गोनेड स्टिमुलेटिंग हार्मोन होता है, जो मैचुरेशन ऑफ गैमेट के लिए होता है, जो गैमेट के मैचुरेशन में भाग लेता है। आफ्टर प्रोड्यूसिंग मैच्योर गैमेट क्या किया जाता है, गैमेट को डिस्चार्ज किया जाता है सी वाटर में by male and female. Male and female अपने गैमेट को सी वाटर में डिस्चार्ज कर देते हैं। और ये जो डिस्चार्जिंग होती है गैमेट की वो रेगुलेट होती है एक हार्मोन की वजह से जो रेडियल नर्व सिक्रीट कर देती है। और इस हार्मोन की वजह से क्या होता है, कितना गैमेट का डिस्चार्जिंग करना है ये रेगुलेट किया जाता है।
Then after gamete discharging क्या हो जाता है, फर्टिलाइजेशन होता है। इनका जो फर्टिलाइजेशन होता है वो एक्सटर्नल टाइप का होता है। बोथ सेक्सेस क्या कर देते हैं, अपने अपने गैमेट को सी वाटर में डिस्चार्ज कर देते हैं ड्यूरिंग ब्रीदिंग, ब्रीडिंग सीजन। ये जो ब्रीडिंग सीजन होता है इनमें साल में एक बार हो सकता है सम स्पेसिस में, और सम स्पेसिस में साल में दो बार भी हो सकता है। और मोस्टली इनका जो ब्रीडिंग सीजन होता है वो होता है स्प्रिंग सीजन, और स्प्रिंग सीजन में उनका फर्टिलाइजेशन हो जाता है। तो फ्रेंड्स ये था reproductive system of sea star. अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और साथ में सब्सक्राइब करना ना भूलना।